तो दोस्तों, इस वीडियो में आपसे मैं MSc medical biochemistry course के बारे में आपसे मैं इस वीडियो में डिस्कस करने वाला हूं। तो आपका स्वागत है दोस्तों मेरे इस चैनल में। तो आप इस वीडियो को अंत तक जरूर देखें क्योंकि आपको इस वीडियो के माध्यम से काफ़ी अच्छी जानकारी आपको प्राप्त हो जाएगी। और आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में और भी काफ़ी सारे कोर्सेज के बारे में भी वीडियोस मिल जाएंगी। आप इस वीडियो के ख़त्म होने के बाद उन वीडियोस को भी ज़रूर देखिएगा। तो चलिए अब हम अपनी इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो अगर आपसे मैं MSc medical biochemistry course के बारे में आपसे मैं डिस्कस करूं तो एमएससी का मतलब होता है मास्टर ऑफ साइंस और MSc medical biochemistry का जो कोर्स है, यह कोर्स एक पोस्ट Graduation लेवल की डिग्री का कोर्स होता है। तो यह कोर्स दो वर्ष का कोर्स होता है जिसमें कुल चार सेमेस्टर होते हैं। MSc medical biochemistry का कोर्स स्टूडेंट्स को एडवांस्ड लेवल पर बायोलॉजी और केमिस्ट्री के कंसेप्ट्स समझने का मौका देता है। साथ ही इसमें आपको मेडिकल साइंस की एप्लीकेशंस के ऊपर भी आपको फोकस करवाया जाता है। इसमें आपको cell biology, molecular biology, bioinformatics, metabolism etcetera जो चीज़ें होती हैं वो भी स्टूडेंट्स को स्टडी करवाई जाती हैं। यह कोर्स स्टूडेंट्स को लेबोरेटरी टेक्निक्स और रिसर्च स्किल्स भी सिखाता है जो मेडिकल फील्ड में काम आती हैं। और अगर दोस्तों आप इस प्रकार की फील्ड में अगर आप इंटरेस्ट रखते हो तब तो आपको जय कोर्स आपको जरूर करना चाहिए। अभी आपसे मैं एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया के बारे में आपसे मैं डिस्कस करने वाला हूं कि जिन्हें आप इस कोर्स में आखिर किस प्रकार से एडमिशन ले सकते हो। तो इस कोर्स में आपको एडमिशन लेने के लिए दोस्तों आपको जो बीएससी की जो डिग्री है उसे आपको पास करनी पड़ेगी। आपको जो बीएससी की जो डिग्री है उसे आपको 50% मार्क्स से ज़्यादा आपको पास करनी पड़ेगी, तो तभी आप इस कोर्स के लिए एलिजिबल हो पाओगे। और आपको जो बीएससी की जो डिग्री है वो आपको biochemistry, chemistry, zoology, nutrition, food sciences, botany etcetera के साथ आपको पास करनी पड़ेगी, तो तभी आप इस कोर्स के लिए एलिजिबल हो पाओगे। और साथ में दोस्तों मैं आपको ये भी बताना चाहता हूं कि काफ़ी सारी यूनिवर्सिटीज़ का और जो कॉलेजेस का जो एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है इस कोर्स के रिगार्डिंग वो कुछ डिफरेंट भी हो सकता है। अभी आपसे मैं जॉब प्रोफाइल्स के बारे में आपसे मैं डिस्कस करने वाला हूं कि जिन्हें अगर आप इस कोर्स को पूरा कर लेते हो आपको किस प्रकार की जॉब मिल सकती है। तो दोस्तों आप मेडिकल कोडर बन सकते हो, आप मेडिकल माइक्रोबायोलॉजिस्ट बन सकते हो, आप मेडिकल ट्रांसक्रिप्शन की जो जॉब है उसे भी आप हासिल कर सकते हो। इसके अलावा दोस्तों आप जो टीचिंग की जो जॉब है उसे भी आप पा सकते हो। तो जैसा अब आपकी पर्सनल स्किल और नॉलेज के ऊपर डिपेंड करता है कि आपको कौन से सेक्टर में आपको जॉब मिल सकती है। अभी आपसे मैं सिलेबस के बारे में आपसे मैं डिस्कस करने वाला हूं कि जिन्हें आप इस कोर्स में आखिर किस प्रकार का जो सिलेबस होता है उसे आप स्टडी करते हो। तो इस कोर्स में आप molecular cell biology, medical bioinformatics, biotechnology, advanced intermediary metabolism etcetera जो टॉपिक्स और जो सब्जेक्ट्स होते हैं वो आप इस कोर्स के माध्यम से दोस्तों आप स्टडी करते हो।
और भी इस कोर्स में कई सारे सब्जेक्ट्स होते हैं जो आपको इस कोर्स के दौरान आपको करवाए जाते हैं। और साथ में दोस्तों मैं आपको ये भी बताना चाहता हूँ कि सारे यूनिवर्सिटीज़ के और जो कॉलेजेस के सिलेबस के हिसाब से जै जो सब्जेक्ट हैं वो डिफरेंट भी हो सकते हैं। तो दोस्तों इस वीडियो में आपसे मैंने MSc Medical Biochemistry Course के बारे में आपसे मैंने इस वीडियो में डिस्कस किया है। मुझे लगता है कि आपको इस वीडियो के माध्यम से काफ़ी अच्छी जानकारी आपको प्राप्त हुई होगी। और अगर आपको किसी भी प्रकार का कोई डाउट है तो दोस्तों आप नीचे मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हो, नहीं तो आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में और भी काफ़ी सारे कोर्सेज के बारे में भी वीडियोस मिल जाएंगी, आप उन्हें भी एक बार जाकर ज़रूर देख सकते हो। तो अंत में दोस्तों अभी आपको यह वीडियो कैसी लगी? अगर आपको यह वीडियो पसंद आई है तो आप वीडियो को लाइक कर सकते हो और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना। धन्यवाद।